हाय गाइस, कैसे हो आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब ठीक होंगे। मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। तो फ्रेंड्स, फिर से आज लेकर के आई हूँ एक नया आइडिया। हर रोज जो है कबाड़ से कुछ ना कुछ जुगाड़ हम करते रहते हैं। तो फ्रेंड्स, अगर आप इस चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को प्रेस करना ताकि आने वाली हर एक वीडियो सबसे पहले आपके पास पहुंच सके।
तो गाइज, मार्केट में जो चीज़ें महंगी मिलती हैं वही चीज़ें हम घर पर जीरो कॉस्ट में बनाकर तैयार करते हैं। सब वेस्ट मटेरियल हम यूज करते हैं। तो एक मैंने कपड़े का पीस लिया है, ये 22 बाई 22 इंच का है। और आप यहाँ पर आप कोई पुरानी बेडशीट या फिर कोई जीन्स का कपड़ा आप इसमें यूज कर सकते हो। मैंने सिंपल कपड़ा लिया है इसमें। इसको हम फोर फोल्ड कर लेंगे। और फिर देखिए यहाँ कॉर्नर से हमें इस तरीके से राउंड में इसकी कटिंग करनी है। और बिल्कुल ही स्लो हाथ से हम बिल्कुल ही फिनिशिंग के साथ इसकी कटिंग करेंगे। जल्दबाजी से हमें टेढ़ा मेढ़ा कटिंग अगर हमने कर दिया तो बाद में फिनिशिंग बिल्कुल भी नहीं आएगी। और इस तरीके से हमें हार्ट शेप देनी है इसको। तो दोनों पीस हमारे एक साथ ही कटकर तैयार हो जाते हैं। अब हम इसको थिकनेस देने के लिए, सॉफ्ट बनाने के लिए साड़ी और दुपट्टों का इसमें यूज कर सकते हैं। लेकिन अगर आपके पास साड़ी दुपट्टे पुराने अवेलेबल ना हैं तो आप इसमें फोम शीट का भी यूज कर सकते हो, जैसे मैं यहाँ पर कर रही हूँ। आप इसमें दो लेयर भी ले सकते हो फोम शीट की, लेकिन मेरे को एक लेयर ही इनफ लगी तो मैंने एक लेयर में ही लिया है। आप ज़्यादा मोटा बनाना चाहते हो तो आप दो लेयर भी इसमें ले सकते हो। दूसरा पीस इसके ऊपर सेट करके रख देंगे और फिर जितने भी एक्स्ट्रा फोम शीट या फिर साड़ी दुपट्टे जो भी आपने डाले हैं एक्स्ट्रा पीस होंगे वो कट करके निकाल देंगे। आप चाहो तो पहले इसके ऊपर सिलाइयाँ लगा सकते हो, लेकिन मेरे ये फोम शीट ज़्यादा बड़ी थी तो सिलाई मशीन पर जाना थोड़ा सा मुश्किल था। अब देखिए हमने कटिंग करने के बाद इसके ऊपर सिलाइयाँ लगाई हैं, तो ये सिलाइयाँ आप चाहो तो सेम धागा ले सकते हो और दूसरा भी धागा होगा तो भी चलेगा, क्योंकि ये धागा इसमें नज़र नहीं आने वाला है। और इस तरीके से जो है आपको इसमें चार पांच सिलाइयाँ लगा लेनी है ताकि फोम शीट जो है इसके साथ में दोनों कपड़ों के साथ में अच्छे से अटैच हो जाए। जितनी हम सिलाइयाँ लगाते हैं इसमें उतनी मजबूती बन जाती है। तो इस तरीके से मैंने इसमें तीन जो है सिलाई लगा के एक मैंने वेलवेट का कपड़ा कट कर लिया है सेम साइज का। और इस कपड़े को उल्टा इसके ऊपर रखेंगे, मतलब सीधी साइड हमने मिला दी है नीचे की तरफ और उल्टी साइड इसकी ऊपर की तरफ की है। और फिर देखिए हमको क्या करना है, यहाँ से सिलाई शुरू करनी है इसकी और आधा इंच हमें सिलाई मार्जिन में दबा के और फिर इसकी सिलाई करनी है। और लास्ट में जो है हमको पाँच इंच ओपन रखना है सिलाई करते वक्त, ताकि हम उसमें से इसको सीधा कर सके। तो इस तरीके से देखिए अच्छे से जमाते हुए हम इसमें सिलाई लगा लेंगे। तो सिलाई कंप्लीट होने के बाद ये पाँच इंच ओपन है तो इसमें से हम इसको सीधा कर लेंगे। और सीधा करते टाइम अच्छे से किनार बाहर निकालते हुए हमें सीधा करना है इसको, ताकि फिनिशिंग अच्छी आए।
तो देखिए अच्छे से सीधा करेंगे, बिल्कुल भी इसमें कहीं पर भी जो है दबा हुआ कपड़ा ना हो, इसके लिए अच्छे से जमा लेंगे हाथ से एकदम और कॉर्नर बाहर निकाल लेंगे अच्छे से जहाँ से भी आपको दबा हुआ नज़र आए। और फिर देखिए ये पाँच इंच ओपन है, इसको इस तरीके से दबाएंगे अंदर की तरफ और इसके ऊपर सिलाई लगा के इसको यहाँ से हम बंद कर लेंगे। आप चाहो तो इसके पूरे राउंड के ऊपर भी आप स्टिच कर जो है कर सकते हो, आ, लेकिन आवश्यकता मुझे नहीं लगी तो मैंने नहीं लगाई। अब देखिए मैंने एक पाइप के ऊपर, ये फाइबर की पाइप है हाफ इंच की, और इसके ऊपर मैंने रेड कलर की ऊन कुछ इस तरीके से सॉफ्ट हाथ से लपेट ली है। वो वीडियो क्लिप जो कट हो गई थी। और अब देखिए हम इसके ऊपर टेप लगा देंगे एक साइड, और ये वाली ही टेप हमको यूज करनी है इसमें। अगर आप दूसरी जो पेपर टेप आती है अगर वो यूज करोगे तो आपको बाद में बहुत दिक्कत आएगी, सिलाई मशीन की सुई भी उसके ऊपर जो है नहीं चलती है और बाद में निकालने में बहुत दिक्कत आती है, तो वो वाली टेप आप यूज ना करें। और अच्छे से देखिए हाथ से प्रेस करते हुए हमने टेप को अच्छे से चिपका दिया है। और अब जो है हम यहाँ पर इसको इस तरीके से बिल्कुल सॉफ्ट हाथ से बाहर निकाल लेंगे इस पाइप को, तो आसानी से निकल जाएगा पाइप बाहर। अब देखिए हमको क्या करना है, टेप ऊपर की साइड करते हुए हमको इसके ऊपर सेट करना है इसको कुछ इस तरीके से। ये देखिए टेप ऊपर की तरफ करना है और नीचे की तरफ जो है उन अच्छे से सेट हो जाएगी फिर। तो देखिए अब हमको क्या करना है, सिलाई लगाते टाइम इसमें भी हमें फिनिशिंग का ध्यान रखना है कि बिल्कुल किनौर के ऊपर हमें जो है ये अटैच करनी है, ताकि जो है बाद में फिनिशिंग जो है बाहर किनौर वाली ही फिनिशिंग जो है इसमें नज़र आती है। तो इस तरीके से बिल्कुल ही अच्छे से जमाते हुए हम इसको स्लो स्लो हाथ से और बिल्कुल स्लो स्लो मशीन चलाते हुए हम इसको अटैच करना है हमको। और गाइज इस तरीके की चीज़ें मार्केट में बहुत महंगी मिलती है, लेकिन इसमें आपका कोई खर्चा नहीं लगता है, आपकी इसमें दस रुपये की भी ऊन नहीं लगेगी। और मार्केट में जब आप इस तरीके की चीज़ों को ख़रीदने के लिए जाते हो तो गाइज बहुत हाई रेटें होती हैं। और ये चीज़ें जब हम हाथ से बनाकर जब यूज करते हैं घर में तो सच में बहुत मन खुश हो जाता है गाइज। तो इस तरीके से आप हाथ से बनाकर अपने लिए घर पर इसको door mat की तरह, इसको table mat की तरह कैसे भी यूज कर सकते हो, छोटी या बड़ी साइज में कैसे भी बना सकते हो। और आपके सामने आप देख रहे हो कोई भी बना लेगा, कितना आसान तरीका है इसको बनाने का। और बिल्कुल ही हटकर लुक इसका आने वाला है, फाइनल लुक आप देखोगे तो आपका मन खुश हो जाएगा। और गाइज अगर आपको वीडियो पसंद आए आज की तो लाइक और कमेंट और शेयर ज़रूर करना। तो देखिए इस तरीके से जो है हम इसको अच्छे से इसके ऊपर सेट करके जो है आ, सील लेंगे किनौर के ऊपर, और जितनी एक्स्ट्रा है यहाँ पर आके कट करके निकाल देंगे। और गाइज इसके ऊपर हमें डबल सिलाई लगानी है ताकि जो है ऊन अच्छे से फिक्स हो जाए। और सिलाई आपको ज़्यादा बड़ी बड़ी नहीं लेनी है, छोटी छोटी सिलाइयों से हमें इसको सीलना है ताकि मजबूती से जो है सी जो ऊन है वो इसके ऊपर सील कर अटैच हो जाए। अब देखिए इसके ऊपर से हम रिमूव कर लेंगे जो हमने टेप लगाई थी। और फिर देखिए साइड से हमें इसको इस तरीके से कैंची की सहायता से ऊन को कट कर लेना है, जो बंद हिस्सा है वो इसका कट कर लेंगे। और अंदर की साइड से भी हमें जो है ऊन को कट कर लेना है। बाहर से कट करेंगे और फिर इस तरीके से अंदर से भी कट कर लेंगे। तो इस तरीके से जो है ये बिल्कुल ही एकदम सॉफ्ट किनौर इसकी बनकर तैयार हो जाएगी। आप देख सकते हो। तो देखिए गाइस, ऊन कट करने के बाद आप इसका लुक देख सकते हो कितना प्यारा आया है और आप इसको अपनी टेबल के ऊपर इस तरीके से सजा सकते हो और बहुत ही प्यारा सा खूबसूरत सा हमारा table mat बनकर तैयार हो जाता है। बिल्कुल ही जीरो कॉस्ट में समझ लो है हमारा ये बनकर तैयार हुआ है, क्योंकि ऊन जो है हम सबके घरों में होती है थोड़ी बहुत तो, और बिल्कुल ही थोड़ी सी ऊन इसमें हमारी यूज हुई है और वेलवेट का कपड़े का पीस बचा हुआ पड़ा था वो यूज किया इसमें। आप साड़ी दुपट्टे इसमें यूज कर सकते हो। तो बताइएगा ज़रूर आज का आइडिया आपको कैसा लगा। उम्मीद करती हूँ वीडियो पसंद आई होगी। बाय।